ट्रांस्पोर्टर सहा कोल व्यवसाई प्रविन राय की गोली मारकर हत्या एक घायल पुलिस मामले की चानबिन में जुटी घटना की CCTV की कर रही यही जाच घटना सलसे 15 गोली एक कट्टा बरामद धनबात के पाथरी थाना शेत्र के साउथ कॉलोनिस्थेट काटागर के समीब बाइक सवार दो अग्यात अप्राधियों ने कोल ट्रांस्पोर्ट सहा सेल करमी प्रवीन राय की गोली मारकर हत्या कर दी अब प्राधियों द्वारा की गई गोली बारी में राजकिशोर सिंग नामक वैक्ती भी खायल हुआ है जिसे इलाज के लिए अस्पतार में भर्ती कराया गया है फिलाल पुलिस पूरे मामले की चानमीन करने में जुटी है वहीं इस घटने से गुशा है लोगों ने धनबाज जरिया मुख्य मारक को जाम कर अपना आक्रोश भी वेक्ट किया वहीं इस घटना से आक्रोशित लोगों ने बॉड़ी को पोस्ट मॉटम के लिए भेजने से इंकार किया कहा जब तक SSP घटना स्थल पर नहीं आते तब तक बॉड़ी यहां से कहीं नहीं जाएगा घटना के सम्मन में बताया जा रहा है कि मृतक प्रवीन राय चासनला साउथ कॉरोनी स्थेत अपने ट्रांसपोर्ट कारले के समीब खड़े थे तब ही अचानक ग्लैमर बाइक पर सवार होकर मौके पर पहुंचे दो अग्याद बदमाशों ने प्रवीन राय पर गोलिया चला दी बदमाशों ने प्रवीन को तीन गोलिया मारी है जो उनके चहरे और सिर पर लगा है प्रत्यश दर्शियों के अनुसार बाइक सवार दोनों बदमाश मौके पर पहुंसते ही अंधादून फाइरिंग करने लगे जिससे मौके पर अफ्रात अफ्री मच गई सभी दुकानदारों ने तुरंट अपने दुकान का शटर गिरा दिया इसके बाद हत्या की नियत से आए उन बदमाशों ने प्रावीन को निशाना बना उन पर गोलिया दाग दी घटना के बाद स्थाने लोगों ने जमिन पर गिरे प्रवीन रायकों उठाकर चासनाला स्वास्त केंडर ले गए जहां डॉक्टरों ने उन्हें इम्रत घोशित कर दिया बताया जा रहा है कि अप्राध्यों द्वारा की गई गोली बारी में एक अन्य वैक्ति जो पेशे से होटल मालिक बताया जा रहा था वो भी घायल हुआ है जुसे इलाज के लिए अस्पताल में भर्ति किया गया है हत्या के खिलाफ प्रविन समर्थकों ने चासनाला CHC के समीप सड़क जाम कर दिया है वहीं पुलिस CCTV का फुटेज खंगाल रही है प्रविन की हत्या के पीछे व्यवसाइक प्रतिद्वन दिता बताया जा रहा है पुलिस हत्या करने और कराने वाले का सुराग ढून रही है वहीं घटना को लेकर कॉंग्रेस के जिला अध्यक्ष्टे कानून विवस्ता पर सवाल खड़ा किये है अब हर एक व्यक्ति सुरचित महसुस करा धनबाजिला में प्रति घटनाओं की लगातार कई हर्ट्याई होची कि चिंता के विशे है आपकी सरकार है सब्सक्राइब करती है कि पुलिस इस मौमलें पर जल्दी सक्त करवाई करे और कि अगर गुली मारा तो श्मिशी तो इसे कोई रंजीस होगा तभी मारा है इन से पहले भी इन पर एक हुआ था और अंगर अच्छक मांगे थे थे जिला पर सशों को देना चाहिए थे जब एक बैपारी शुब्सक्राइब तो शुब्सक्राइब यह बहुती इस्वाल ख़़ा करता है वहीं घटना को लेकर सिंद्री सजप्यों अभिशेक कुमान ने बताया कि कोल ट्रांसपोर्ट प्रवीन राय की गोली मारकर हत्या कर दी गई है घटना की जांच की जा रही है एक अन्य वैक्ति घायल हुआ है जिसे इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है जां हम लिए जांच किया जा रहा है ट्रांसपोर्टर का काम करते थे और उनके कुछ काम से एक अन्य बेक्ति को भी लगने की स्मुछना है वह लागे लाज़ रही है वह हलका अच्छो के गोली निकला लिको वीलाज रत था है तिन दिन से रहकी किया जा रहा था सर इस बार में कितना परामत हुआ है सर्जा है अभी सब जांच चल रहा है जांच करने के बाद हम आपको बता पाएंगे हम अचसे कर रहे हैं जांच कर रहा है सारा इसरा एट सब कुब भी डूपर जांच हो रही है将 सब तना प्रजा त Đây सब पसले निजयारे मेंता इस here